हेलो welcome आज हम Political science का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, जो है what is democracy why democracy. तो Democracy क्या होती है और Democracy क्यों होती है। जिस तरह से आपने पहले भी Democracy वर्ड पढ़ा होगा, आपको पता है Democracy होती है लोकतंत्र। तो ऐसी सरकार जो लोगों के द्वारा बनाई जाती है तो उसे हम लोकतंत्र कहते हैं या Democracy कहते हैं। मगर सिर्फ एक डेफिनेशन ही काफ़ी नहीं है किसी भी कंट्री को डेमोक्रेटिक कहने के लिए। क्यों? Why define democracy? तो हमें सबसे पहले Democracy को को डिफाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। First we spend time discussing democracy. तो सबसे पहले हम कुछ टाइम बिताएंगे और Democracy के बारे में हम डिस्कस करेंगे। Then we find out the meaning of the democracy. फिर हम पता करेंगे कि Democracy वर्ड का मतलब क्या होता है। तो क्यों ज़रूरी है Democracy की प्रॉपर डेफिनेशन होना? क्योंकि जो Democracy की जो अलग अलग डेफिनेशंस होती हैं, अलग अलग कंट्री इस्तेमाल करती हैं खुद को डेमोक्रेटिक बताने के लिए। तो सिर्फ किसी एक डेफिनेशन से हम किसी भी कंट्री को डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं कह सकते। जैसे अब्राहम लिंकन ने कोट किया है कि democracy is the government of the people, by the people, for the people. तो अब्राहम लिंकन कहते हैं कि Democracy ऐसी सरकार होती है, ऐसी गवर्नमेंट होती है जो ऑफ the people लोगों की होती है, बाय the people लोगों के द्वारा होती है, एंड फॉर the people लोगों के लिए होती है। मगर सिर्फ एक ही डेफिनेशन किसी भी Democracy को डिफाइन करने के लिए काफ़ी नहीं है। उसी तरह जैसे अगर हम Democracy वर्ड का ओरिजिन देखें तो Democracy दो वर्ड से, ग्रीक वर्ड से मिलके बना है, डेमो और क्रिटा। डेमो मीन होता है पीपल एंड क्रिटा मीन होता है रूल। तो ऐसा रूल जो लोगों का होता है उसे हम Democracy कहते हैं। मगर सिर्फ ये दो डेफिनेशंस काफ़ी नहीं है किसी भी कंट्री को Democracy कहने के लिए या डेमोक्रेटिक ना कहने के लिए। क्यों? क्योंकि अगर हम ओरिजिनली देखें जो कंप्यूटर होता था तो it's a computer mean this is to say calculation. तो कंप्यूटर का मतलब होता था कैलकुलेशन। तो वेरी डिफिकल्ट मैथ सम, तो जो डिफिकल्ट मैथ सम होते थे सिर्फ वही उस पर किए जाते थे, तो उसको हम कंप्यूटर कहते थे, कैलकुलेटिंग मशीन कहते थे। मगर अगर आज की हम बात करें तो there are very powerful computer, तो अलग अलग तरह के पावरफुल कैलकुलेटर्स हैं। Now we have find peoples using computer for computing sums, they use for writing, designing, listening music. तो आज हम देख सकते हैं जो कंप्यूटर होता है वो सिर्फ लिखने के लिए, सिर्फ कैलकुलेशन के लिए नहीं यूज़ किया जाता, बल्कि लिखने के लिए, डिज़ाइन करने के लिए, म्यूज़िक सुनने के लिए, फिल्म्स देखने के लिए, तो अलग अलग चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इसी तरह जो Democracy का ओरिजिनल मीनिंग था वो उसकी अगर बात करें तो आज की अगर बात करें तो बहुत सारा डिफरेंस आया है, बहुत सारी चेंजेस आई हैं। तो हम फाइंड आउट करेंगे कि किस तरह से हम Democracy को डिफाइन कर सकते हैं, इसको फिगर आउट कर सकते हैं। तो we have to think about the meaning and evolve of definition. तो हमें Democracy के मीनिंग को जानना ज़रूरी है और ये भी जानना ज़रूरी है कि कैसे समय के साथ जो Democracy का मीनिंग है उसमें बदलाव आया है। तो अगर हम सिंपल डेफिनेशन से शुरू करें तो अगर हम एक फैक्टर देखें, one simple factor common to all democracy, तो ये जो एक फैक्टर है जो कॉमन होता है सभी डेमोक्रेसीज के लिए, सभी लोकतंत्र देशों के लिए, तो वो क्या है? तो government is chosen by the people. जो गवर्नमेंट होती है, जो सरकार होती है, वो लोगों के द्वारा चुनी जाती है। We could thus start with the simple definition. तो हम इस सिंपल डेफिनेशन से स्टार्ट कर सकते हैं। Democracy is a form of government तो Democracy ऐसी फॉर्म होती है, सरकार, ऐसी सरकार होती है in which the ruler are elected by the people. तो जो हेड होता है लोगों का, वो लोगों के द्वारा ही चुना जाता है। जो रूलर होता है, वहाँ का सम्राट होता है, वो लोगों के द्वारा ही चुना जाता है। तो उस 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 कंट्री को हम Democracy कह सकते हैं। मगर सिर्फ ऐसा कहना कि सिर्फ इसी डेफिनेशन को लेके चलें और कहें कि कोई कंट्री डेमोक्रेटिक है या नहीं है, वो काफ़ी नहीं होगा। तो जिस तरह से अगर हम बात करें म्यांमार की, तो आप देख सकते हो इंडिया के ईस्ट में कंट्री है म्यांमार, जिसे हम बर्मा भी कहते हैं। तो यहाँ पे जो इसका रूलर था, जो हेड था ऑफ स्टेट था, तो उसको गवर्नमेंट ने नहीं चुना था, वो गवर्नमेंट ने पीपल जो लोग थे, लोगों ने सरकार चुनी, गवर्नमेंट चुनी ताकि वो मिलिट्री को कंट्रोल कर सके, मगर ऐसा नहीं हुआ। जो मिलिट्री थी, मिलिट्री ने गवर्नमेंट को हटा दिया और ख़ुद का वहाँ पे डिक्टेटर बन गए। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो जो हेड ऑफ द स्टेट है, जो गवर्नमेंट है, वो लोगों के द्वारा नहीं चुना गया है, तो इसलिए इसको हम डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं कह सकते। उसी तरह चिली साउथ अमेरिका में एक कंट्री है, वहाँ पे पिनोशे वहाँ के एक मिलिट्री हेड थे जो वहाँ के डिक्टेटर बने। मीन इनको लोगों के द्वारा नहीं चुना गया था, बल्कि इन्होंने खुद वहाँ के डिक्टेटर बन गए थे। जो वहाँ की जो सरकार थी उनको, उसको अपने हाथ में ले लिया था। तो यहाँ पे भी हम देख सकते हैं जो हेड ऑफ द पीपल है वो कोई गवर्नमेंट नहीं है, लोगों के द्वारा चुनी गई कोई सरकार नहीं है, बल्कि खुद एक डिक्टेटर है जो तानाशाह है, जो सारी पावर पे कंट्रोल करता है बिना लोगों की मर्जी के। तो इसको हम डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं कह सकते। तो उसी तरह अगर हम बात करें सऊदी अरबिया की, यहाँ पे आप देख सकते हो इंडिया के साउथ वेस्ट में कंट्री है, इंडिया के साउथ वेस्ट में कंट्री है जो सऊदी अरबिया है। तो सऊदी अरबिया में आप देख सकते हो कि जहाँ पे जो किंग होता है, the king of the Saudi Arabia rule not because of people have chosen them. तो जो यहाँ का किंग होता है सऊदी अरबिया का, वो इसलिए नहीं किंग होता कि उसको लोगों ने चुना गया, चुना है, इसलिए वो वहाँ का हेड नहीं होता। टू डू सो, ऐसा करने के लिए because they happen to the form in the happen to be born in the royal family, क्योंकि उसको एक शाही परिवार में उसका जन्म हुआ है, क्योंकि उसका बाप राजा था इसलिए वो राजा है। तो ऐसी कंट्री जहाँ पे हेड ऑफ द स्टेट लोगों के द्वारा नहीं चुना जाता, तो उसको हम डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं कह सकते। इसलिए हम सऊदी अरबिया को भी एक डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं कह सकते, बल्कि हम इसको क्या कहेंगे, इसको हम ऑटोक्रेसी कह सकते हैं, जहाँ हम इसको मोनार्की कह सकते हैं। जैसे आपने फ्रेंच रेवोल्यूशन में पढ़ा था, जहाँ हेड ऑफ द स्टेट एक किंग था तो उसको हमने मोनार्की कहा था। उसी तरह जहाँ पे हेड ऑफ द स्टेट कोई एक डिक्टेटर हो, कोई एक इंडिविजुअल हो, तो उसको हम ऑटोक्रेसी कह सकते हैं, जो Democracy से अलग है। तो उसी तरह we would end up the calling that every government has a hold election of a democracy. तो हम ये चीज़ पता कर सकते हैं कि जो गवर्नमेंट होती है that held an election a democracy, तो जो एक इलेक्शन रखती है, चुनाव रखती है, उसको हम Democracy कह सकते हैं। मगर सिर्फ इतना कहना कि ऐसे देश जहाँ पे चुनाव होता है वो डेमोक्रेटिक होते हैं, ये काफ़ी नहीं है। तो every government in contemporary world want to be called a democracy.
तो हर एक सरकार आज के टाइम पे पूरी दुनिया में तो वो खुद को Democracy कहलाना चाहती है। Even if it is not so, अगर वो ऐसी Democracy नहीं भी है तभी वो खुद को डेमोक्रेटिक कंट्री कहलाना चाहती है। तो we need to carefully distinguish between the government that is the democratic and not pretend to be and one that pretend to be. तो हमें केयरफुली स्टडी करना ज़रूरी है और फ़र्क पता करना ज़रूरी है कि कौन सी ऐसी कंट्री है जो डेमोक्रेटिक है, सही में लोकतांत्रिक एक सर, देश है, या कौन सा ऐसी कंट्री है जो सिर्फ प्रिटेंड कर रही है, बहाना कर रही है डेमोक्रेटिक होने का और वो डेमोक्रेटिक नहीं है। तो ये फाइंड आउट करने के लिए हमें Democracy के डेफिनेशन को अच्छे से समझना ज़रूरी है, हर एक वर्ड को समझना ज़रूरी है और Democracy के फीचर्स हमें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो नेक्स्ट अगर हम आगे टॉपिक में पढ़ेंगे कि कौन से ऐसे फीचर होते हैं जो Democracy के फीचर्स होते हैं। Thank you.